हल्द्वानी का राजकीय सुशीला तिवारी अस्पताल जहां कोरोना मरीजों के लिए जीवन दायिनी बन रहा है, तो वहीं इलाज के दौरान काफ़ी मरीजों की मौत भी हो रही है। अस्पताल से मिले आंकड़ों के मुताबिक कोरोना से अब तक अस्पताल में नौ सौ चौबीस लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि सात हज़ार नौ सौ बहत्तर मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। वहीं अस्पताल के एम एस डॉक्टर अरुण जोशी ने यहां पर बताया है कि कुमाऊं का एकमात्र कोविड सेंटर होने के चलते पूरे कुमाऊं मंडल से मरीज यहां आ रहे हैं, जिन्हें उचित इलाज उपलब्ध कराया जा रहा है। और साथ ही उन्होंने बताया है कि मरने वाले अधिकतर संक्रमित मरीज अन्य बीमारियों से भी ग्रसित थे। वर्तमान समय में कोरोना के रिकवर रेट में तेजी आई है, वहीं अस्पताल में अब मरीजों की संख्या में भी कमी हुई है। ठीक होकर घर लौटने वालों की संख्या में भी इजाफा देखने को मिल रहा है। बताते चले कि साल दो हज़ार बीस में आई कोरोना की पहली लहर के बाद दूसरी लहर में सबसे ज़्यादा कोरोना मरीजों की मौत हो रही है।
जो अप्रैल दो हज़ार बीस से आज तक बाईस तारीख तक का जो डेटा है, तो टोटल कोविड में सारे मिलाकर जो भर्ती हुए थे नौ हज़ार चार सौ इकतालीस मरीज भर्ती हुए थे, ठीक है। और जो सब मिलाकर के जो हुए थे seven thousand nine hundred seventy three ये डिस्चार्ज हुए थे या ट्रांसफ़र जो भी हुए थे सब मिला करके ये हुए हैं। जो स्क्रीनिंग ओ पी डी मरीज देखे गए हैं वो अट्ठारह हज़ार आठ सौ अड़सठ हैं और अभी तक जो हुए हैं डेथ्स हुई हैं आज तक वो नौ सौ चौबीस हैं।
और लक्सर के व्यापार मंडल के द्वारा उत्तराखंड के मुख्यमंत्री को क्षेत्रीय विधायक के माध्यम से ज्ञापन सौंपा गया है, जिसमें व्यापार मंडल ने मांगे पूरी ना होने पर आंदोलन की चेतावनी दी है। बताते चले कि व्यापारियों ने ज्ञापन में रावत सरकार से कोरोना काल में दे और कर, जिसमें बिजली, पानी, हाउस टैक्स, जी एस टी समेत कई और टैक्स माफ करने की बात कही है। और साथ ही सभी तरह के व्यापार को एक जून से खोलने की भी मांग की गई है, जो कोरोना काल में बंद चल रहे हैं। साथ ही मांगे पूरी ना होने पर आंदोलन की भी यहां पर चेतावनी दी गई है।
सुनती है तो एक जून से व्यापारी बाध्य होगा आंदोलन करने के लिए और अपने व्यापार खोलने के लिए। इसकी सारी जिम्मेदारी फिर आंदोलन की सरकार की होगी।
कहाँ कहाँ ज्ञापन दिया आपने?
पूरे प्रदेश में उत्तराखंड सरकार के ज्ञापन जा रहे हैं हमारे व्यापार मंडल के प्रतिनिधियों के द्वारा। पूरे प्रदेश में यह आह्वान हुआ हुआ है उत्तराखंड प्रदेश व्यापार मंडल के द्वारा और समस्त जनपदों में, समस्त इकाइयों में सब ज्ञापन जा रहे हैं। और माननीय मुख्यमंत्री जी को हमारी मांगे माननी पड़ेगी, नहीं अगर हमारी मांगे मानेंगे।
नहीं, आप
मैं तो पढ़ कर बताऊंगा क्या कहा है इन्होंने।
और खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता अरुण कुमार जुड़ गए हैं। अरुण, यहाँ पर व्यापारियों ने कई तरीके की मांग की है, व्यापार को एक जून से खोलने के लिए भी मांग की है जो कि कोरोना टाइम में बंद चल रहा था, और क्या कुछ मांगे हैं?
जी बिल्कुल सत्यम, मैं आपको बताना चाहूँगा, लक्सर में जो व्यापार मंडल है, व्यापार मंडल के जो व्यापारी हैं उनके द्वारा सरकार से यह मांग की गई है कि जैसे लोग कोरोना कर्फ्यू के चलते जो व्यापार जो बंद है लोगों का, तो उसकी वजह से वो टूट चुके हैं और उन्हें काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
हम्म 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 हम्म
उसी के चलते जो है व्यापारियों के द्वारा सरकार से मांग की गई है कि एक जून तक या तो उनका व्यापार जो उन्हें करने दिया जाए, अन्यथा वो आंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे।
हम्म हम्म
उसके उसके साथ ही जो है उनके जो जैसे सर्विसेज टैक्स टैक्स होते हैं और जैसे व्यापारियों के ऊपर जो भी टैक्स लगाए जाते हैं, बिजली, पानी और तमाम जो जी एस टी वगैरह है, ये सब इनमें जो है छह महीने के लिए जो है छूट की मांग की गई है।
हम्म हम्म
और अगर सरकार ऐसा नहीं करती है तो उनके द्वारा कहा गया है कि वह जो है आंदोलन के लिए बाध्य।
हम्म जिस तरीके से यहाँ पर ज्ञापन दिया गया है, एक तरफ यहाँ पर कोरोना से निपटने के लिए सरकार ने कोरोना कर्फ्यू लगाया है और साथ ही कई गाइडलाइंस जारी की हैं कि इस समय से दुकानें खुलेंगी और कई जगह बंदी भी है जहाँ पर कोरोना के केसेस ज़्यादा पाए जा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर व्यापार मंडल ने एक मांग कर दी है व्यापार मतलब कि खोलने के लिए, तो इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है आपके पास? अगर सरकार अनुमति नहीं देती है तो व्यापारी कौन सा एक्शन करेंगे, आगे क्या कुछ कार्रवाई करेंगे?
जी बिल्कुल सत्यम, हमारे द्वारा व्यापारियों से जो पूछा गया है कि अगर सरकार आपकी मांगे नहीं मानती है तो आपका अगला कदम क्या होगा, तो व्यापारियों का साफ तौर पर कहना है कि वो जो वो उन्हें चाहे कितना बड़ा आंदोलन करना पड़े, वो आंदोलन के लिए बाध्य होंगे और सरकार को जो है उनकी मांगे माननी पड़ेगी।
हम्म हम्म
जी।
ठीक है, आप हमारे साथ बने रहिए अरुण। तो आपको बता दें कि यहाँ पर ज्ञापन सौंप दिया गया है और सरकार से एक।